लेटेस्ट नियूज की जानकारी के लिए चानल को सब्स्राइब करें और बेल आई कद नबाएं इस समय बिग बॉस 14 में पासा पलड़ता हुआ नजर आ रहा है क्योंकि जिस तरीके से एक मज़िदार अंदाज में राखिस सावंत ने बिग बॉस 14 में जिस तरीके से एंट्री ली थी उस तरीके से सारे एक दर्शकों को और कंटेस्टेंट्स को भी यही लगा था कि राखिस सावंत ही है वो इंसान जो इस घर में आकर अपनी चला सकती है और सारे contestants को अपनी उंगली पर नचा सकती है जैसा कुछ दिनों तक देखा भी गया था क्योंकि वो अपनी मस्त मौल अंदास से सबका दिल जीत लेती थी और सारे contestants से बिढ़ती हुई भी नजर आती थी वो Big Boss 14 की जान बन चुकी है लेकिन अब ये देखा जा रहा है कि वो अभीनव शुक्या और रुबीना दिले की चमची बनती जा रही है जी हाँ बिल्कुल सही सुन रहे है कि वो राखी सावन्त जो कुछ भी कर बैठती थी और कुछ भी करने से या कुछ भी बोलने से पहले नहीं सोचा करती थी अब वो हर एक कदम ले रही है रुबीना के सोच समझ से जी हाँ बिल्कुल सही सुन रहे है कि आज कल राखी सावन्त बन चुकी है रुबीना और अभीनव की चमची जिसके बाद उनके fans ने भी उन्हें यही कह दिया है कि आज कल तुम Rubina और Abinav की चमची बन गई हो जिसके बाद उन्हें इस बारे में काफी ज्यादा ट्रोल होना पड़ा है इस वजे से उन्हें काफी ज्यादा ट्रोल होना पड़ा है पहले ये दिखा जाता था कि कुछ समय पहले सारे कंटेस्टेंस ये कह रहे थे कि अभिनव और रुबीना है चमचे वो भी राखी सावंत के लिकिन उनके फैंस ने ये कह दिया है कि राखी सावंत है चमची रुबीना दिलेक और अभिनव शुकला की